हिंदुस्तान गुरुकुल का देश है, जहां गुरु और शिष्य की परंपरा सबसे अनूठी रही है। हिंदुस्तान में तक्षशिला और नालंदा जैसे प्राचीन यूनिवर्सिटीज भी रही हैं और हिंदुस्तान शिक्षा के मामले में प्राचीन काल से ही दुनिया के लिए मार्गदर्शक की भूमिका निभाता आया है। अब ऐसे गौरवशाली इतिहास वाले देश में आखिर ऐसा क्या हो गया कि शिक्षा एक व्यवसाय बन गया और परीक्षा मौत की वजह। हम सब अपनी ज़िंदगी में एक छात्र रहे हैं और हम सब ने पढ़ाई और परीक्षा का प्रेशर झेला है, लेकिन आज छात्र परीक्षा के दबाव में इतने टूटते जा रहे हैं कि आत्महत्या उनके लिए आखिरी विकल्प बनता जा रहा है। आखिर ये कौन सी रेस है जो देश के सुनहरे भविष्य को खून की तरह खा रही है? आखिर ये कौन सी जीत है जिसमें छात्र को कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ रही है? और ये माता-पिता या फैमिली की कौन सी लालसा है जो उनके बच्चों को उनसे बात करने की बजाय आत्महत्या करने की ताकत दे रहा है? सोचिए जरा, आपका बच्चा आपसे बात करने के बजाय आत्महत्या करने जैसा फैसला कर लेता है। ये उस बच्चे की हार नहीं है, हार उस सिस्टम की है जहां वो बच्चे पढ़ते हैं। हार उन माता-पिता की है जो बच्चों को समझने की बजाय उन पर बेवजह दबाव बनाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस मुद्दे पे चर्चा ही नहीं होती, बस एक चुप्पी होती है। और इसीलिए आज हमने यह तय किया है कि इस मुद्दे पे चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि ये आपकी जिंदगी से जुड़ा मामला है। इस मुद्दे पे चर्चा को हम शुरू करें उससे पहले आपको ऐसी वजह मैं बताती हूँ जो मेरे हिसाब से बहुत आम है और इन पर आसानी से विचार भी किया जा सकता है। आत्महत्या आखिर बच्चे क्यों करते हैं? माता-पिता का बच्चों पर सफल होने का दबाव बनाना, ये एक बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि माता-पिता जो है वो अपनी महत्वाकांक्षाएं, जो उनके सपने अधूरे रह गए, वो अपने बच्चों पर डाल देते हैं और बच्चों को जाने अनजाने उन बातों को, उन महत्वाकांक्षाओं को, उन आकांक्षाओं को अपना बनाना पड़ता है और इसी की जिम्मेदारी वो अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं। छात्रों के बीच ज़रूरत से ज़्यादा कंपटीशन का माहौल, एक चीज़ हमने सुनी है हेल्थी कंपटीशन, लेकिन जिस तरह से suicide के केसेस बढ़ रहे हैं, ये कंपटीशन, ये प्रतियोगिता हेल्दी तो बिल्कुल भी नहीं लगती। फैमिली से दूर अकेले पढ़ाई परीक्षा का दबाव झेलना, कई बार बच्चों को पढ़ाई के लिए दूर भेज दिया जाता है जहां पर माता-पिता केवल फ़ोन कॉल या आजकल वीडियो कॉल के ज़रिए ही उनके साथ बातचीत करते रहते हैं। एक और वजह ये सोच होनी कि परीक्षा पास नहीं करेंगे तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। ये वो बहुत ही महत्वाकांक्षी बच्चे होते हैं जो कि वास्तविकता से बहुत दूर रहते हैं और कहीं ना कहीं एक परीक्षा में उत्तीर्ण होना या सबसे अच्छे नंबर लाना उनकी ज़िंदगी का मकसद बन जाता है। और यहाँ पर जब किसी भी तरह की निराशा हाथ लगती है तो वो अपना जीवन खत्म करना ही सही समझते हैं। मेरे साथ इस चर्चा में शामिल है doctor Abhimanyu Kumawat, founder NEET Kakaji and Celsius Institute Ajmer, Pramod Maheshwari MD Career Point, Rita Kher consulting psychologist. आप सभी का स्वागत है हमारी इस बेहद खास पेशकश में। और जिस तरह से हम ये suicide के मामले बढ़ते हुए देख रहे हैं, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि हमें इस पर चर्चा करनी पड़ रही है। लेकिन दूसरी ओर अगर इस चर्चा का आप एक छोर देखें तो वो ये है कि इस चर्चा के ज़रिए हम इस बात पर हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं या इस बात को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि पढ़ाई लिखाई और परीक्षा की बोझ में हमारे भविष्य जाने जाने वाले हमारे बच्चों की ज़िंदगियाँ नहीं जाएँ। प्रमोद माहेश्वरी जी, आ, आ, सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट है आप जहाँ पर जिस जगह की हम बात कर रहे हैं। मैं आपसे उस प्रेशर के बारे में बात करना चाहती हूँ जो आपके अनुभव में बच्चे झेलते हैं। प्रेशर जो आप जैसी संस्था की तरफ से शायद बच्चों को आता हो, प्रेशर शिक्षकों की तरफ से बच्चों को आता हो, प्रेशर जो माता-पिता की तरफ से आता हो और प्रेशर जो बच्चे अपने आप अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं। बताएं कुछ इस बारे में।
तो जो मेरा अनुभव है, मैं लगभग तीस सालों से coaching बच्चों को करा रहा हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि जो पहला एक स्टेज है जहाँ पर कि एलिजिबिलिटी एक तो होता है एग्जाम देने की और एक एलिजिबिलिटी होता है कि आप उस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन भी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, क्योंकि हर एक स्टूडेंट के एक अपना कैपेबिलिटी है। कॉमर्शलाइजेशन होने की वजह से now everybody is preparing for IIT और NEET काइंड ऑफ एग्जामिनेशन, जबकि उनके बोर्ड परसेंटेज या उनके मार्क्स बहुत कम है और वो महत्वाकांक्षा बहुत ज्यादा उनकी, तो उस महत्वाकांक्षा की वजह से वो कोटा जैसे शहरों में प्रिपरेशन के लिए आ जाते हैं, परंतु उनकी काबिलियत वो होती नहीं है। बोर्ड में ग्रेडिंग सिस्टम आ चुका है जहां से स्कूल में बच्चों को पुश किया जा रहा है अगली क्लास में, और वो जो बच्चा क्लास टेन से 80-90% लेकर आता है वो एग्जाम तैयारी करने के लिए भी लायक नहीं होता। और जब उसको ये समझ में आता है तब उसको लगता है कि वो नहीं कर पाएगा लाइफ में और एक स्ट्रेस आता है। तो स्ट्रेस के तो बहुत सारे कारण है, जैसे भी आपने अपने इनिशियल नोट में भी बोला, उसमें पहला कारण मुझे लगता है कि रियल असेसमेंट नहीं हो रहा है, फर्स्ट लेवल पर स्क्रीनिंग नहीं हो रही है। क्योंकि मैं तीस साल पहले की अगर आपको बताऊं, जब मैंने शुरू करा था तो कोटा तक शहर में बच्चों का एंट्रेंस लेके coaching में एडमिशन दिया जाता था, परंतु कॉमर्शलाइजेशन इतना हो गया है कि अब तो एंट्रेंस तो होता नहीं है और स्कॉलरशिप जिसको बोलते हैं वो एक्चुअली सेल्स प्रमोशन स्कीम है, जिसमें बच्चों को ये बोला जाता है कि हम आपको स्कॉलरशिप दे रहे हैं, बट एसेंशियली डिस्काउंट दिया जा रहा है और उसको एडमिशन दिया जा रहा है। मैं क्रिटिकली बोल रहा हूँ कि ये सब बंद होना चाहिए और बच्चों का रियल असेसमेंट उस लेवल पर होना चाहिए वहाँ पर वो प्रिपरेशन कर रहे हैं और वहाँ पर उनको राइट गाइडेंस देनी चाहिए कि उनके लिए करेक्ट करियर या राइट करियर कौन सा है। अगर वहाँ से इसको सही कर देंगे तो मुझे नहीं लगता है कि इस तरह की घटनाएँ जो अभी हो रही हैं वो होंगी। बाकी तो वो सारे रीजन आपने अभी बताए थे अपने बिगनिंग नोट में, वो तो सारे फैक्टर हैं ही, पेरेंट्स का प्रेशर है, सोसाइटी का प्रेशर है, और भी बहुत सारे जो सोशल मीडिया नेटवर्क की जैसे आजकल बिल्ड हुए हैं, वो सारे प्रेशर भी students के पास हैं।
प्रमोद जी, आपने अपना अनुभव बताया, लेकिन मैं फिर से वही बात कहूंगी क्योंकि बहुत दुर्भाग्य की बात है कि आज हम इस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, ऐसी जगह के बारे में बात कर रहे हैं, कोटा, जो कि मेरे ख्याल से भारत की जगह है लेकिन पूरी दुनिया में जानी जाती है अपनी पढ़ाई लिखाई और अपने इंस्टीट्यूट्स के लिए। डॉक्टर अभिमन्यु कुमावत, आपका अनुभव कितना अलग है प्रमोद माहेश्वरी से? और मुझे ये भी जानना है क्योंकि हम कोटा की बात कर रहे हैं जहां पर व्यवसाय के तौर पर देखा जाए तो हर गली कूचे में एक इंस्टीट्यूट है, हर, हर गली कूचे में एक Coaching Centre है जहां पर बच्चे पढ़ाई के लिए अपनी जिंदगी के भविष्य को तय करने के लिए जाते हैं। उस जगह पर आज ये मामले सामने आ रहे हैं। जो बातें हाईलाइट की प्रमोद जी ने, ये बातें, ये समस्याएं नई तो है नहीं। क्यों इन सब चीज़ों पर आ, आ, इस तरह की चर्चा करके हम हाईलाइट डालने की कोशिश कर रहे हैं इत, ऐसी जगह के बारे में जहां पर बच्चे हमेशा से पढ़ते हुए पढ़ने के लिए जाते आए हैं, माता-पिता बहुत विश्वास के साथ उन्हें वहां पर Coaching सेंटर्स में, इंस्टीट्यूट्स में भर्ती करते हैं। कहां पर गलती हुई है, कहां पर अनदेखापन किया गया है?
देखिए, प्रमोद सर बहुत समय से कोटा में काम कर रहे हैं और वो जहाँ वहाँ पर इश्यूज हैं शायद उनको प्रमोद सर बेटर समझते हैं। मैं जो कुछ मैं ऑब्जर्व कर पाया हूँ कोटा के बारे में, क्योंकि मैं प्रॉब्लम्स के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगा, I will talk about the solutions, क्योंकि मैं लास्ट वीक जो है मैं कोटा में रहा और मैंने वहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन जो है महसूस किया है स्ट्रांगली कि वहाँ दो टाइप के बच्चे हैं।
अभिमन्यु जी, प्रॉब्लम्स बताना, अभिमन्यु जी प्रॉब्लम्स बताना उतना ही जरूरी है जितना जरूरी है सॉल्यूशंस बताना, क्योंकि जब तक प्रॉब्लम्स को आप हाईलाइट नहीं करेंगे तब तक उनके लिए निवारण है ये बात समझ में नहीं आएगी।
एक वो बच्चे हैं जी जी मैम, एग्जैक्टली जी मैम, तो एग्जैक्टली वहां पर मैंने दो टाइप के students को ऑब्जर्व किया। एक वो थे जो मतलब क्लासेस के बाद में सिर्फ मार्केट में जाके घूम रहे थे, रैंडमनेस के साथ में मूव कर रहे थे, उनका कुछ गोल नहीं था, वो सिर्फ तैयार होके आए थे और यहाँ से वहां घूम रहे थे। दूसरे बच्चे वो थे जो अपनी क्लासेस के बाद में शाम होने के बाद में किसी ग्राउंड में जाके क्रिकेट खेल रहे थे या कुछ वर्कआउट कर रहे थे। ये वो लोग थे जो जो अपने वापस अपने रूम पर पहुंचते हैं तो थके हारे पहुंचते हैं और थोड़ा बहुत पढ़ के टाइम पर सो जाते हैं और टाइम से उठकर क्लास में चले जाते हैं। लेकिन जो रैंडमनेस के साथ में घूम रहे थे, जो सिर्फ मार्केट में यहाँ से वहां अपने दोस्तों के साथ में घूम रहे थे इन सर्च ऑफ फ्रेंडशिप, मैं थोड़े से कुछ एक अजीब से शब्द यूज करूंगा क्योंकि कोटा की सच्चाई या फिर स्टूडेंट की सच्चाई लाने के लिए बहुत जरूरी है कहीं ना कहीं, इन सर्च ऑफ फ्रेंडशिप। जब वो अपने जिस तलाश में होते हैं कि यार मुझे अपनी लाइफ में कोई दोस्त मिल जाए, मैं दूसरे शहर में हूँ, अकेला हूँ, जो अपने दोस्त से मिल नहीं पाते हैं तो फिर वो कुछ आर्टिफिशियल वेज का इस्तेमाल करते हैं। आजकल इंटरनेट का समय है तो वो कुछ ऐसे एडिक्शंस में लग जाते हैं जो कि teenagers में बहुत कॉमन है। It can be porn addiction, it can be masturbation kind of stuff. तो फिर आइसोलेट रहने लगते हैं और जो आइसोलेशन में जाते हैं तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को फिजिकली मेंटली कमजोर कर लेते हैं। वो क्लासेस में जाते नहीं हैं, वो फ्रेंड सर्कल से दूर हो जाते हैं, सुबह टाइम से उठ नहीं पाते हैं और धीरे धीरे उनकी पढ़ाई का ट्रैक हट जाता है, परफॉर्मेंस उनकी इम्पेयर हो जाती है। और जब पेरेंट्स उनसे पूछते हैं कि अभी आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं तो उनके पास में कोई जवाब नहीं होता है। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है ना कि जिंदगी में हर किसी को अपने अपने हिस्से के युद्ध तो लड़ने ही पड़ते हैं, चाहे भगवान राम हो या महात्मा बुद्ध हो, युद्ध तो आपको करना ही पड़ेगा। बट उसकी जरूरत ये है कि आपको अपने आप को फिजिकली और मेंटली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। कोटा में कोई बात नहीं कर रहा है, अगर कोई स्टूडेंट रूम में suicide कर रहा है तो आप सीलिंग फैन चेंज किए जा रहे हैं। अगर कोई बिल्डिंग से कूद रहा है तो आप क्या बिल्डिंग गिरा देंगे? अगर कोई ट्रेन के सामने आके suicide कर रहा है तो क्या आप रेलवे को बोल देंगे कि आप ट्रेन मत चलाइए? मतलब ये नॉनसेंस आइडियाज के थ्रू चीजों को सॉल्व कर रहे हैं। मुझे लगता है that student को तीन चीजों पर इन्वेस्ट करने की जरूरत है। वन इज द स्लीप, उसको बहुत मतलब एक मैं एक एक बेसिक फॉर्मूला होता है that is known as S E D. S E D अगर आपको सैड रहने से बचना है, एस ई डी से बचना है, तो you need to invest in S E D. One is the sleep, आपको टाइम पे सोना पड़ेगा। बट इंटरनेट के टाइम में जब हर, हर किसी के सामने मोबाइल फोन है और हर वक्त इंटरनेट है, तो वो रील्स देखते देखते उसकी कब रात गुजर रही है वो सो नहीं पा रहा है। सेकंड इज द एक्सरसाइज, जो उसको करनी ही करनी पड़ेगी। अगर कोई इंसान ये चाहता है कि उसके ब्रेन में अच्छे केमिकल्स रहें, चाहे वो सीरोटोनिन हो, चाहे डोपामाइन हो, चाहे ऑक्सीटोसिन हो, वो सुकून से रह पाए, तो उसको अपने आप को फिजिकली एक्टिवेट करना ही करना पड़ेगा। और थर्ड है डाइट। जब आप वहां पर इतना एफर्ट लगा रहे हैं मेंटली, तो आप कचौरी समोसे के भरोसे जिंदा नहीं रह सकते। आपको अपनी डाइट में ड्राई फ्रूट्स इंक्लूड करने पड़ेंगे, फ्रूट्स इंक्लूड करने पड़ेंगे। और जब तक आप अपने आप को फिजिकली और मेंटली स्ट्रांग नहीं करते हैं, it's very very tough to survive, it's very tough to survive.
चलिए, आपने कहा कि हर किसी को अपने हिस्से की लड़ाई जिंदगी में लड़नी होती है, बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन लेकिन रीता जी, हम इन कोमल बच्चों की बात कर रहे हैं जो अब तो जीना सीख भी नहीं पाए हैं अच्छे से। अब तो केवल उनको एक ढर्रे में डाल दिया गया है कि आपकी पैदाइश हुई है, आपको अच्छे माता पिता मिले हैं जो आपको एक अच्छी संस्था में पढ़ा सकते हैं, आपको अच्छी coaching दिलवा सकते हैं, यहाँ जाके अपने भविष्य को सुनिश्चित कीजिए। ये वो बच्चे हैं, ये वो ये वो कच्ची मिट्टी है जिसको साचा जा रहा है, जो हाईलाइट्स अभिमन्यु ने बताए हैं। क्या ये प्रशासन की जिम्मेदारी नहीं है कि ये सुनिश्चित करे? प्रशासन की आंखें अब खुली हैं, सख्त फैसले अब लिए जा रहे हैं, लेकिन क्यों ये पढ़ाई का तौर तरीका पहले से नहीं था? क्यों ये पढ़ाई का तौर तरीका सुनिश्चित नहीं किया गया था कि बच्चे अमल में लाए, माता पिता अमल में लाएं? ठीक है, बच्चों की जो आदतें हैं वो बिगड़ती हैं, सुधरती भी हैं, उनको सुधारा भी जा सकता है। ये ऐसी कोई आदत नहीं है जिसके चलते बच्चा प्रेशर में आ जाए और suicide कर ले। इन आदतों पर निगरानी रखी जा सकती है, लेकिन क्यों प्रशासन की नींद अब यहाँ पे टूट रही है जहां पर 20 से ज्यादा बच्चों ने आत्महत्या कर ली है? बात बिल्कुल सही है, बात केवल कोटा में आत्महत्या हो रहे बच्चों की नहीं है। हमने देखा आईआईटी के बहुत सारे बच्चों ने प्रेशर में आके आत्महत्या की और ये मामले लगातार साल दर साल बढ़ते ही जा रहे हैं। सवाल यहाँ पर यह है कि प्रशासन की नींद अब क्यों टूट रही है, क्यों ये सब पहले से सम्मिलित नहीं किया गया? और जहां तक प्रेशर की बात है, प्रेशर झेलना भी तो ट्रेनिंग का एक हिस्सा है, ये भी तो सिखाया जाना चाहिए। जब पता है कि आप इतने कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जा रहे हैं तो क्यों ये आपकी शिक्षा प्रणाली का हिस्सा नहीं रहा है? Rita ji.
Yes, I totally agree. अभी प्रशासन ने इतनी देर क्यों की, ये तो प्रशासन ही जवाब दे सकता है। लेकिन जहां तक मेंटल हेल्थ का सवाल है, वो बचपन से स्कूल्स में, किस स्कूल में ऐसा कुछ गेम या कुछ क्यूरिकुलम है जहां पे मेंटल हेल्थ पे ध्यान किया जाता है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि पूरा सब्जेक्ट पढ़ाना है, there can be games, there can be exercises जहां पे बच्चे को पता, फॉर एग्जाम्पल कॉम्पिटिटिव फेलियर, ओके, गए suicide करने गए क्योंकि they can't take the failure. How about playing some games where child is not able to do and still everybody encourages and doesn't. कुछ ऐसा मेंटल हेल्थ तो आउट ऑफ विंडो है, whether it is parents, whether it is teacher. मैं देखती हूँ कि ये प्रॉब्लम खाली students का नहीं है। students ऑफ कोर्स कंपटीशन ये वो है, लेकिन today I see the homework, the type of homework the children are given, वो उनके माँ बाप बैठ के करते हैं, तो कंपटीशन मदद में भी हो रहा है कि किसके प्रोजेक्ट ज्यादा अच्छे हैं किसके कम है, तो बच्चा बेचारा जो देखेगा वही सीखेगा। You know children learn more by modelling, not हाँ ये नहीं कि हम कितना बड़ा लेक्चर उन्हें देता है। कितने पेरेंट्स हैं ये खुद ध्यान देते हैं या, या सिस्टम में ऐसा प्रोसीजर है कि हम देखें कि ये बच्चा कितना सेंसिटिव है, वो अकेले रहने लायक है या उसे अभी और सपोर्ट सिस्टम चाहिए। जैसे किंडरगार्टन में होता है ना, शुरू में मदर्स को या फादर्स को साथ भेजते हैं कि child gets used to it. ऐसा कुछ प्रोसीजर एनीबडी अडॉप्ट्स कि बच्चे को अगर हम बाहर भेज रहे हैं पढ़ने के लिए तो उसके मेंटल सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट के लिए उसके साथ कोई जाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जब उनको एंजाइटी हो रही है तो कैसे at least as a first aid are there something they are given a tool कि तुम ये शुरू करो जब तक कि हम आपको हेल्प, अ, बुलाते हैं, किसी काउंसलर को बुलाते हैं। First of all I doubt how many institutes in Kota have counsellors for the children.
बिकॉज़ वो है ही नहीं ना, उनको कोप करना चाहिए। जिंदगी में लड़ाई, वेरी वेल सेड, लड़ाई सबको लड़नी चाहिए, वेरी ट्रू, बट आज हमारे बच्चे, हमारे children are not equipped to cope with that. तो हमको उन्हें वहाँ पे ट्रेनिंग देनी पड़ेगी कि अगर आपको एंजाइटी है या अगर आपको डिप्रेशन है, उसको कैसे कोप किया जाए। They have to be in therapy throughout.
थोड़ा सा माहौल इसको लेकर, मेंटल हेल्थ को लेकर लोग जागरूक हुए हैं। महामारी के दौरान हमने देखा कि किस तरह से कवायद की गई, आप सभी की तरफ से लोग खुल के अपनी मेंटल हेल्थ को लेकर बाहर भी आए हैं। लेकिन जहाँ तक बात बच्चों की है, अब मेरे ख्याल से चर्चा को मुझे उस ओर मोड़ना पड़ चाहिए, मोड़ना पड़ेगा जहाँ पर प्रशासन के जो सख्त फैसले हैं वो कितने कारगर साबित हो सकते हैं, इस पर बात करनी होगी। तो जो कमेटी बिठाई गई है उसमें यह कहा गया है कि कोचिंग संचालक के साथ जो है वो बैठकें की गई हैं और जो हाई लेवल कमेटी बिठाई गई है उसके फैसलों को लागू भी किया जाएगा। दो महीने तक कोई टेस्ट नहीं होगा, ये एक कदम है। टेस्ट कराने पर कोचिंग सील जो है वो करा दिया जाएगा और बुधवार को जो है तीन घंटे की पढ़ाई होगी और बाकी समय यहाँ पर फन एक्टिविटीज़ को जो है वो रखा जाएगा। काउंसलर जो नियुक्त किया जाएगा उसकी उपयोगिता की जाँच भी होगी और मोटिवेटर या वक्ता जो है वो बुलाए जाएँगे ताकि वो बच्चों से बात करें और उन्हें उनकी ज़िंदगी के जो बड़े-बड़े सवाल हैं उन्हें समझाएं, तो ये सवाल कितने रैशनल है, कितने इरैशनल है और आगे का रास्ता उनको बताएँ। इतना ही नहीं, यहाँ पर एक्सपर्ट कमेटी बिठाई जाएगी जो कि को, के, जो कोर्सेज हैं उसका जो बोझ है बच्चों पर उसे कम करने पर कोई निवारण जो है वो दे सके। ऑनलाइन समस्या बच्चे बता पाएँ इसका वहाँ पर निदान किया जाएगा। और इतना ही नहीं, एक फॉर्म भी बच्चों को दिया जाएगा ऑनलाइन जो कि उन्हें भरना होगा अगर किसी भी तरह की कोई दिक्कत है। और स्टूडेंट थाना खोलने की भी तैयारी है। तो सबसे पहले प्रमोद जी, ये जो अब आ, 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 संकेत मिल रहे हैं, जो कदम उठाए जा रहे हैं, ये कितने पर्याप्त हैं? देखिए, अब ये कदम उठाए जाएँगे, इनको अमल में लाया जाएगा, उसके बाद इनका असर दिखेगा, वो तो बहुत बात की बात है, लेकिन जो पहला थॉट है वो आपको कैसे लग रहा है?
ये जो सॉल्यूशंस हैं इनमें से कुछ सॉल्यूशन राइट हैं, कुछ केवल टेम्परेरीली प्रॉब्लम को शायद एड्रेस कर पाएँगे, परमानेंट सॉल्यूशंस नहीं है। जैसे टेस्ट को दो महीने तक आप नहीं कराएँगे, इससे जो पढ़ने आए students उनका तो कोई असेसमेंट हो नहीं पाएगा, तो वो अब अंडर प्रेशर आ जाएँगे और उनको लगेगा कि हम किस जगह का हमारा प्रोग्रेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है और हम कर पा रहे कि नहीं कर पा रहे हैं, और उनको एक अलग तरह का प्रेशर और एंग्जाइटी शुरू हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि अकेडमिकली चेंज करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ और सॉल्यूशंस हैं जिन पे फोकस करना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप अकेडमिक करिकुलम को डिस्टर्ब कर लेंगे तो उसकी पूरी जो इफेक्टिवनेस है वही खत्म हो जाएगी।
लास्ट थर्टी इयर्स में कोटा ने जो अपना एक नाम बनाया है वो एक अपने एकेडमिक करिकुलम और एक पेडागोजी उसके बेसिस पर बनाया है। उसमें कोई इशू नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो डे वन से सब कुछ हो रहा होता। चेंजेस हुए हैं सिस्टम में, एनवायरनमेंट में, सोसाइटी में। आज दुनिया फेक वर्ल्ड की, आज रील की दुनिया है जहाँ पर आदमी हंसता हुआ दिख रहा है परंतु वो हंस नहीं रहा है और उससे कंपेरिजन हो रहा है। प्रॉब्लम है स्टूडेंट के लोनलीनेस की। जैसे मैम बता रही थी कि घर से बाहर आ गया परंतु उसका जो जो क्लोजेस्ट फ्रेंड है वो भी उसका कॉम्पिटिटर है, वो उसके साथ भी एक अंदर से ईर्ष्या रखता है, एक कंपटीशन की फीलिंग रखता है, तो वो अपनी बात को कहीं जाके बोल नहीं पा रहा है। मुझे लगता है कि ज्यादा जरूरी जो है वो है एक होलिस्टिक अप्रोच की, जिसमें एकेडमिक रिगर को आप कम मत करिए, परंतु एट द सेम टाइम एक ऐसा एनवायरनमेंट दीजिए जिसमें स्पोर्ट्स फैसिलिटी होना जरूरी है, जहाँ पर वो जाए और एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट में, कोलैबोरेटिव एनवायरनमेंट में लोगों के साथ खेले, तो वहाँ पर अपनी बात को वो शेयर कर सके। उसको ज्यादा जरूरत है स्कूल पर फोकस करने की। अभी क्या है कि स्कूल्स बच्चे जा नहीं रहे हैं, और मतलब मैं तो शॉक्ड हूँ कि क्लास सिक्स से बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, coaching जा रहे हैं। हाँ, मैं हमारे इंस्टीट्यूशन में मैंने बैन किया हुआ है।
नहीं तो ये कहीं ना कहीं प्रमोद जी, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं प्रमोद जी जो प्रशासन भी बोलता आया कि ये तो, ये तो कोचिंग माफिया चल रहा है, ये दबाव डाल रहे हैं इतना बच्चों पर, हमारे बच्चों को यहाँ भर्ती कीजिए, अपने बच्चों को यहाँ भर्ती कीजिए, हम आपको यहाँ से यहाँ परसेंटेज दिला देंगे, यहाँ से यहाँ आपको जीत दिला देंगे, इस पर आप क्या कहेंगे?
हम मैं इससे इससे मैं थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ, इससे मैं डिसएग्री करता हूँ। माफिया कोई नहीं, क्योंकि बच्चों को कोई अपने के घर से लेकर नहीं आया, उनके पेरेंट्स लेकर आ रहे हैं। तो मैं वही सॉल्यूशन बता रहा हूँ कि पेरेंट्स को एजुकेट करने की जरूरत है। जैसे कैरियर पॉइंट की जहाँ तक मैं बात करूँ, मैंने आज से करीब 10 साल पहले जब ये प्रॉब्लम को देखना शुरू करा तो एक पूरा 20 एकड़ में एक रेजिडेंशियल कैंपस बनाया जहाँ पर स्कूल से कोई कंप्रोमाइज नहीं है, बच्चा वहीं रहता है, डॉक्टर फैसिलिटी है, साइकोलॉजिस्ट फैसिलिटी है, स्पोर्ट्स की सारी फैसिलिटी है, लाइक आप football, cricket ground, basketball ground, badminton, सब कुछ है। वहाँ पर एक ऐसा एनवायरनमेंट है जहाँ पर अल्टरनेटिव करियर पर भी फोकस कर रहे हैं, क्योंकि everybody can not get into IT and medical.
नहीं तो Abhimanyu ji ठीक है, प्रमोद जी आपने बातें कही, मेरा सवाल देखिए घूम फिर कर वही आ रहा है क्योंकि आप सब इतने समय से इतने इस, इस व्यवसाय में हैं और अभिमन्यु जी ये, ये ठीक है, बात सही है कि माता पिता जो है उनको कोई घर से बच्चों को लाके अपने इंस्टीट्यूट में भर्ती नहीं कराता है, लेकिन उसके लिए आप भी दबाकर एकदम मार्केटिंग करते हैं, रिझाते हैं। खैर आपके पास प्रूफ भी होंगे बच्चों के परसेंटेज और जिस तरह से बच्चों को बढ़िया जगह पर एडमिशन मिला है वो सब प्रूफ दिखाकर बच्चों को जो है और माता पिता को जो है वो खींचा जाता है। लेकिन साथ ही जिस तरह का माहौल आप लोग देते हैं बच्चों में, स्कॉलर्स कौन है, तेज कौन है, फिसड्डी कौन है, अच्छे वालों को आगे बैठाना, बुरे वालों को पीछे बैठाना, कम ज्ञानियों को आगे शिक्षा देना, इसका क्या, इस, ये भी तो एक समस्या है ना। कंपटीशन का जो माहौल है, अभिमन्यु जी, प्रमोद जी आपके पास भी आऊँगी, कंपटीशन का जो माहौल है ये इतना कठिन किसने बनाया है? वो तो माता पिता तो नहीं बनाएँगे, वो तो प्रशासन नहीं बनाएँगे। कट थ्रोट कॉम्पिटिशन, तुम अच्छे हो तुम बुरे हो, इसका क्लासिफिकेशन कौन करता है?
हाँ, देखिए, ब- सिर्फ कोटा की बात नहीं है, ज़्यादातर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एक सिस्टम होता है आ, जिसमें कुछ बच्चे रैंकर्स होते हैं, बाकी सारे बच्चे बैंकर्स होते हैं। और रैंकर्स बच्चे वो होते हैं जो जिनका ध्यान वहाँ के कोचिंग इंस्टीट्यूट के ऑनर्स रखते हैं, उनको हॉस्टल में, खुद के हॉस्टल्स में रुकवाया जाता है, जहाँ पर फाइव स्टार होटल्स जैसी फैसिलिटी होती है, खाने में उनको ड्राई फ्रूट्स दिए जाते हैं और प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए वहाँ पर टीचर्स उनके लिए स्पेसिफिकली रखे जाते हैं। बाकी सारे बच्चे, इवन आप देखिएगा जो बच्चे suicide कर रहे हैं उसमें 99% बच्चे वो हैं जो कहीं ना कहीं उनके बैंकर्स हैं, रैंकर्स नहीं, क्योंकि वो रैंकर्स की केयर ज्यादा करते हैं, उनकी हर एक बात की परवाह करते हैं। ये वहां का सिस्टम है, उसमें कोई संदेह नहीं है, मैं इस बात को एग्री करता हूँ। एक और बात आप कह रही थी कि जो प्रशासन ने अभी स्टेप्स लिए हैं, देखिए एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि जिंदगी में अगर आपके पेरेंट्स, एक, एक मतलब एक कहावत है कि अगर आपके पेरेंट्स आपको सक्सेसफुल बना पाते तो पेरेंट्स का हर एक बच्चा सफल होता। अगर डॉक्टर्स आपको ठीक कर पाते तो कहीं ना कहीं एक भी पेशेंट नहीं मरता। अगर टीचर्स आपको एग्जाम क्रैक करवा पाते तो हर बच्चा एग्जाम क्रैक करता। अगर गुरु आपको मेंटली शांत कर पाते तो हर एक इंसान शांत होता। जिम्मेदारी खुद की है, प्रशासन कुछ टेम्पररी स्टेप्स ले सकता है। देखिए दुनिया में दबाव बहुत टाइप के होते हैं, शायद सबसे भारी दबाव मौत का दबाव होता है। और जो हमारी देश की सेना जब बॉर्डर पे खड़ी है हमारे देश की रक्षा के लिए, उन पर हर एक सेकंड मौत का साया है। बट उसके बाद भी वो लोग डिप्रेस नहीं है, वो कंप्रेस सप्रेस स्ट्रेस नहीं है, because those people are physically active. मैं फिर कह रहा हूँ, सॉल्यूशन एट the end घूम फिर के एक ही चीज पर आएगा, क्योंकि मैंने मेडिसिन पढ़ा है, I have done my MBBS, और मैंने ये फील किया है कि जब तक इंसान फिजिकली एक्टिव नहीं होगा वो मेंटली शांत नहीं हो सकता। स्लीप, एक्सरसाइज और डाइट एक बहुत स्ट्रांग सॉल्यूशन है। जहां तक घर छोड़ने की बात है तो घर तो आपको आज नहीं कल छोड़ना ही पड़ेगा। अगर आप इस, इस प्रोफेशन में जाते हैं तो आपको छह छह महीने घर से बाहर रहना पड़ेगा। आप, आप मतलब सात आठ दिन तक नहा नहीं पाते हैं। मैंने रेजिडेंटशिप देखी है वहां पर।
तो सवाल अब यहाँ पर यही है, आप इतने ज्ञानी हैं, आप इतने ज्ञानी हैं, आपको इतना कुछ पता है, तो ये सब, ये, ये सब आप सभी ने मिलकर, आप जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, आपका एक संग्रह होगा, एक इंस्टीट्यूशन होगा, आपकी कोई ऑर्गेनाइजेशन होगी, आप लोगों ने क्यों अमल में इसको पहले से नहीं लाया?
एग्जैक्टली मैम, देखिए जी जी मैम एग्जैक्टली देखिए मैं मैं मैम मैम एक सेकंड, एक सेकंड मैम, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड मैम, एक सेकंड, एक सेकंड जी
क्यों आप लोग सब वेट करते रहे कि यहाँ पर बीस बच्चे से ज्यादा जान चली जाए? रीता जी देखिए, एक बात बहुत सही है, ये रैंक होल्डर, रैंक होल्डर के पीछे भागना रीता जी मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ी वजह है जहां बच्चे जो है हार मान जाते हैं। आपको ये समझना है, पांच उंगलियां होती हैं लेकिन हर उंगली का महत्व होता है।
रीता मैम एक सेकंड, एक सेकंड मैम, एक सेकंड
एक भी उंगली चली जाए ना तो फिर उसके अभाव में जो काम करना होता है ना, दिक्कतें जरूर आती हैं। रैंक होल्डर का दबाव डालना, बच्चों को बताना कि आप रैंक होल्डर हो इसलिए आपको हम सीरियसली लेंगे, ये तो मार्क्स लेके आने वाला नहीं है, ये तो हमारे
मैम मैं एक सेकंड, एक सेकंड मैं थोड़ा कुछ बोलना चाह रहा हूँ, मैं अपनी बात कम, मैं
मेरा डबल प्रॉब्लम
करियर क्लास का, करियर कोचिंग का जो भी है वो नाम डुबाएगा ही डुबाएगा। रीता जी ये भी तो प्रभाव पड़ता होगा, प्रेशर पड़ता होगा बच्चों पर।
मैम एक सेकंड मैम, एक सेकंड मैं
प्रभाव डेफिनेटली पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये रैंकर है ये नहीं है, aren't we creating intellectual racism?
सेकेंड इज जो रैंकर खुद है उस पे ये होता है मैं नंबर वन पे हूं, अब मुझे नंबर टू में नहीं आना है। We have given him the pressure. On the contrary, तुम यहाँ हो, जितना आगे बढ़ सकते हो बढ़ो। ये जो कंपैरिजन है ना, that is a problem between two student और between a group of student. Rather आज आप पहली सीढ़ी पे हो, कंपेयर विद योर सेल्फ। आज आप पहली सीढ़ी पे हो, कल आपको दूसरी सीढ़ी पे जाना है, तीसरी, तो कंपेयर आप अपनी परफॉर्मेंस के साथ आप आगे बढ़ोगे। लेकिन आप क्या कर रहे हैं, ये ये इंटेलिजेंट है, ये हम लोग हीन भावना क्रिएट कर रहे हैं बाकी बच्चों में। तो जो इंटेलिजेंट है टीचर को पता है, और जो इंटेलिजेंट एवरेज है वो भी टीचर को पता है। Let them handle both of them, let them handle both of them.
वो तो हमारा एग्जामिनेशन सिस्टम ही ऐसा है मैडम, हमारा आईआईटी का जो एग्जामिनेशन सिस्टम है वही यहाँ से वहीं से शुरुआत है।
I create that intellectual.
मैं खुद आईआईटी से ग्रेजुएट हूँ, वो तो आईआईटी का सिस्टम है, हम एग्जाम करके वहीं पे तो ये प्रूव करते हैं कि आप टॉप टेन थाउजेंड के brightest student of the country हो, बाकी सारे बेकार हो। हमारा एग्जामिनेशन सिस्टम रूट लेवल पे ही करप्ट है, वहीं गड़बड़ है, क्योंकि वहां उसको चेस करने के लिए सब लोग कुछ कर रहे हैं। वो चैलेंज तो हमारा एजुकेशन सिस्टम का ही है।
और ये सब कौन करेगा प्रमोद जी? सवाल यही है, सवाल यही है। अगर प्रशासन की नींद अब टूट रही है तो आप ही लोगों के तो हाथ में है ना सारा जिम्मा। आप ही लोगों ने तो लो-, बच्चों के भविष्य को सुधारने की, बनाने की जिम्मेदारी उठा रखी है, इसीलिए तो आप व्यवसाय चलाते हैं, क्लासेस चलाते हैं।
तो मैम इसमें मैं, मैं आपको बताता हूँ, जहां तक,
तो अब बात यहाँ पर आके रुकती है कि अगर एजुकेशन सिस्टम इतना करप्ट है तो इसके लिए आवाज कौन उठाएगा?
जहां तक इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशंस का सवाल है
हम तो इस तरह के शोज
उसका मैं
मैम मैं वही आपसे
देखे केसेस
आपको बता रहा हूँ,
कह रहा था, मैं,
आएंगे तो करते ही रहेंगे, आप लोगों को बुलाएंगे, आपसे
आ, आपको वही
मैं
चर्चा करेंगे। बात यहाँ पर यह है कि इसका संज्ञान लिया जाए और संज्ञान लान-, लेने के लिए मेरा समय खत्म हो गया, इसीलिए मुझे अब शो भी समाप्त करना होगा।
मैम एक सेकंड बोलने दीजिएगा मैम प्लीज। मैम मैं अजमेर में काम करता हूँ, हमने मेंटरशिप सेंटर खोला है रिसेंटली कोटा में, वहां बच्चों को हम फ्री मेंटरशिप देने वाले हैं, एक महीने बाद स्टार्ट कर देंगे उसको।
तो बिल्कुल इस, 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 इस कवायद को और आगे बढ़ाए, मेरी यही, ये, यही गुजारिश है आपसे, क्योंकि अब ये वक्त आ गया है जहां पर एक दूसरे पर, अ, अ, इल्जाम लगाकर कोई फायदा नहीं होगा।
आप कोटा विजिट करिए, पर हमारे कैंपस में आइए।
ठीक है, प्रशासन की नींद अब टूट रही है, वो जो कर रहे हैं वो अब कर रहे हैं, लेकिन आप हमेशा से इसमें रहे हैं, आपको पता है, बच्चों की नब्ज से आप वाकिफ हैं, माता-पिता की काउंसलिंग, बच्चों की काउंसलिंग और एक निजी जिम्मेदारी के तौर पर भी अगर उसको देखा जाए तो सबको, सारे स्टेक होल्डर्स को साथ में आकर ये सुनिश्चित करना होगा कि लिखाई पढ़ाई, अ, अ, का जो मंदिर भारत माना जाता है, जिसने पूरी दुनिया में, अ, भारत का नाम रोशन किया है, उसे हम आगे बढ़ाएं और इस तरह के जो suicide के केसेस हैं इन पर अब अंकुश लगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस खास पेशकश में शामिल होने के लिए। मुझे भी इजाजत दें, नमस्कार।